Hello Everyone, Welcome to Shadi Box तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि इंगेजमेंट के लिए रिंग क्रे कैसे बनाते हैं बेस के लिए मैंने लिया है MDF Board and एक MDF Ring इसके जिगा पे आप कार्डबोर्ड को भी कट करके यूज कर सकते हैं MDF की रिंग को हम लोग MDF Board के उपर ग्लूगन के हल्ट से चिपकाएंगे और स्टर्डी बनाने के लिए फोम शीट्स को अप्लाई करेंगे इसके बाद मैं इसे और मजबूती देने के लिए कार्डबोर्ड को भी अप्लाई कर रही हूँ तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं इसके लिए मैं Velvet Cloth लूँगी और इसे Base पर चिपका दूँगी आप इसके जगह पे Satin Cloth भी यूज कर सकते हैं एकसेस फैब्रिक को हम लोग Scissors की हेल्ट से कट कर देंगे और उसको नीचे की और हम लोग Glugan के हैप से Paste करेंगे इसके बाद हम लोग Golden वाले Ribbon को लेंगे और MDF Ring के उपर चारो तरफ से Cover करेंगे आप ये प्रोसेस देख सकते हो कि मैं Round Round करते हुए इसे MDF Ring के उपर Cover कर रही हूँ अगर आप इस टाइप की वीडियो और देखना चाते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब टू आर चैनल एंड हिट दे बेल आइकन और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी Follow कर सकते हैं तो हमारा MDF Ring Golden Ribbon से Covered हो गया है इसके बाद हम लोग Flowers Paste करना शुरू करेंगे मैं कुछ Velvet Roses and Fabric Flowers का Use कर रही हूँ आप अपनी Choice या Availability के According कोई भी टाइप के Flowers यूज कर सकते हैं Otherwise आप इस पे Handmade Paper Flowers भी चिपका सकते हैं Flower को हम लोग इस तरह से Place करेंगे ताकि एक अच्छा लुक आए नीचे के भी Portion पे हम लोग इसी तरह से Flowers को Arrange कर देंगे मैं दोनों साइड पर Flowers लगाऊंगी एक साइड में थोड़ा सा जादा रख रही हूँ और दूसरे साइड में थोड़े कम Flowers का यूज करूँगी यहाँ पर भी आप अपने Choice के According कम या जादा Flowers भी यूज कर सकते हैं बीच बीच के Spaces को फिल करने के लिए मैं चोटे-चोटे Pollen को भी लगा रही हूँ अगर आपको राव मेटेरियल से जुड़ी कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें इंस्टाग्राम पे DM कर सकते हैं हमारा Flower Arrangement अल्मोस्ट रेडी है अब इसके बाद हम लोग एक जस्ट इंगेस्ट का कटाउट लेंगे आप इसके जगह पे कस्टमाइज नेम कटाउट भी ले सकते हैं इसको अटाच करने के लिए हम लोग जुड़ी वायर का यूज करेंगे साथी पर्ल चेन को इससे अटाच कर देंगे हम लोग दोनों साइट पर पर्ल चेन को अटाच करेंगे और ग्लूगन के हैट से जुड़ी वायर को पीछे की और पेस्ट कर देंगे अब हम इसे MDF रिंग जोके इंगेजमेंट ट्रे में अटाच है उससे अटाच करेंगे तो मैं पीछे के साइट पर पर्ल चेन को ग्लूगन के हैट से अटाच कर रही हूँ और इसे स्टरडी बनाने के लिए हम लोग गोटा का यूज करेंगे दोनों साइट पर हम लोग गोटा पेस्ट करेंगे Velvet के खाली spaces को fill करने के लिए मैं थोड़ी थोड़ी दूर पे beads को लगा रही हूँ आप इसके जगह पे golden beads का भी use कर सकते हैं अब मैं कुछ heart shape के acrylic cutouts ले रही हूँ और इसको MDF ring के खाली spaces पे मैं paste करूँ तो इस तरह हमारा engagement tray ready हो चुका है आपको अगर ये tutorial पसंद आया तो please subscribe to our channel and like this video अगर आप इस तरह की और videos देखना चाते हैं या फिर हल्दी महंदी से भी related videos देखना चाते हैं तो आप comment section में हमें बता सकते हैं हम जल से जल वो tutorial आने की कोशिश करेंगे अगर आप इसे purchase करना चाते हैं तो हमें Instagram पर message कर सकते हैं So thank you for watching